प्रकार से योगीकों का भी निर्माड होता है और इस प्रकार से योगीकों का भी निर्माड होता है और इन ही योगीकों की वज़े से हमारे जो पूरी जीवन शैली होती है वो प्रभावित भी होती है और हम सभी इस प्रकार की योगीकों से घिरे हुए हैं बिना इन योगिकों के हम अपने जीवन की कलपना नहीं कर सकते हैं। इन योगिकों के निर्माण में वास्तों में जिन तत्वों का योगदान होता है, उन तत्वों की खोज लगभग 118 तत्वों की खोज आज तक हो चुकी है। इन सभी तत्वों की विशेसनाएं भी अलग अलग होती हैं, यहां हमने कुछ तत्वों के बारे में, कुछ योगीकों के बारे में पढ़ा है, विशेश रूप से हमने नाइट्रोजन, आक्सीजन, कार्बन, इनसे बने कई सहसेयोजक योगीकों के बारे में पढ़ा है, जैसा कि हमने सहसेयोजक योगीक में एक उदाहरन पड़ा था अमोनिया का तो अमोनिया का जो सूत्र है वो NH3 है और यह अमोनिया एक सहसे होजी योगिक है जिसका निर्मार नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से हुआ है जब यह नाइट्रोजन हाइड्रोजन से हुआ नाइट्रोजन हाइड्रोजन के बीच एक अलबंद का न तो oxygen और hydrogen के बीच भी एकल बंद का निर्माड हुआ और दूसरी तरह भी oxygen और hydrogen के भी एकल बंद का निर्माड हुआ और यहाँ पर साजेदारी से बंद का निर्माड हुआ और इस प्रकार H2O1 सहसेह Musti योगिक है ऐसे ही कई योगिकों के बारे में हमने जाना रासायनि काभं तो यहां पर हम कुछ ऐसे और योगिकों के बारे में पढ़ेंगे जो सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन से ही बने होते हैं तो कार्बन और हाइड्रोजन दो ऐसे तत्व हैं जिनसे बने कई सारे सहसे और जी योगिक हैं वास्तों में ऐसे जो पूरे एक श्रिंखला है या इ एवं हाइड्रोजन से बने होते हैं ऐसे योगिकों की जो पूरी एक स्रिंखला है जिसे हम हाइड्रो कार्बन नाम से जानते हैं तो जैसा नाम से इस पश्च है हाइड्रो कार्बन तो ऐसे योगिक जिन में हाइड्रोजन और कार्बन हो तो इस प्रकार के योगिकों को हम कह है hydrocarbon अब यहां पर हम यह समझने का प्रयास करते हैं कि वास्तों में कारबण में ऐसी क्या ॣ शमता होती है यह इसा कौन सा गुण होता है जो कारबण इतने प्रकार की योगी को का निर्माड कर सकता है और देखा जाए तो कारबन ही एक ऐसा तत्व है जिसमें इस प्रकार का गुण पाया जाता है कि वो कई परमाणों के साथ मिलकर कार्बन की ही एक लंबी श्रिंखला का निर्मार कर सकते हैं और इस प्रकार के गुण को ही श्रिंखलन का गुण भी कहा जाता है तो carbon और hydrogen दो ऐसे तत्व हैं जो आपस में मिलकर कई प्रकार के योगिकों का निर्मार कर सकते हैं और जो hydrogen है वो nitrogen, oxygen इनके साथ भी योगिक बनाते हैं लेकिन इसकी संख्या बहुत ही कम होती है hydrogen जो है वो ammonia बनाता है, जल बनाता है लेकिन हम देख रहे हैं कि hydrogen से बनने वाले जो योगिक हैं दूसरे तत्वों के साथ उनकी संख्या प्रकृती में बहुत ही कम हैं लेकिन carbon जो है उसकी ये शमता होती है कि वो hydrogen के साथ मिलकर कई प्रकार के योगिक बना सकते हैं जिसे हम hydrocarbon कहते हैं ये गोड़ जो है वो carbon क्यों दर्शाता है इस पर हम बात करेंगे सबसे पहले हम carbon की लंबी श्रिंखला बनाने की जो प्रवृत्ती है उस पर हम चर्चा करते हैं तो ये जो प्रवृत्ती है जिसमें carbon एक लंबी श्रिंखला बना सकते हैं इसे हम श्रिंखलन या catination कहते हैं तो हाइड्रो कार्बन का जो सबसे सरल्तम हाइड्रो कार्बन माना जाता है वह है मेथेन जिसका सूत्र होता है CH4 यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन हाइड्रोजन के साथ एकल बंद बनाये हुए है और चारो तरफ यह हाइड्रोजन से एकल बंद से जुड़ा हुआ हैं तो CH4 इसका सूत्र है यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यदि पूरे मिथेन में एक हाइडरोजन परमाडू को हटा दिया जाए तो यह जो पूरा सम्मू है CH4 से एक H हटाने के बाद जो नया सम्मू तयार होता है CH3 अब इस CH3 के साथ हमने यहाँ पर एक बॉंड दर्शाय है इस बॉंड का यह अर्थे यह बंद जो है वह दूसरे किसी तत्व से या किसी दूसरे सम्मू से जुड़ेगा क्योंकि कार्बन की जो सयोजकता होती है वह 4 होती है कार्बन का जो परमाडू क्रमांग है वह 6 है जब हम इसे विभाजित करते हैं इसका इलेक्ट्रोनिक विन्याज बनाते हैं तो दो और चार लिखते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अश्टक पूरा करने के लिए इसे चार इलेक्ट्रोनों की अवशकता है और यह चार इलेक्ट्रोन यह साजेदारी से पोर्ण करते है यहाँ पर हम बात करते हैं मेथेन से बना हुआ मेथिल समू की तो मेथेन में जब हम देख रहे हैं कि एक एच हटा देने पर CS3 समू बना जिसमें एकल बंध है अब यह CS3 समू मेथिल कहलाता है तो जब मेथेन है, मेथेन से एक H हटा दिये, तो हटाने के बाद यहाँ बनता है मेथिल, CH3 पर एक bond लगा हुआ है, यहाँ पर यदि हम मेथेन में से एक H हटा दे और उस H को हटा कर हम H की जगह पर CS3 लगा दे, तो वास्तों में यह एक नया सुत्र बन जाएगा, एक नया योगिक बन जाएगा, CH3, यानि इस C से भी 3 H जुड़ा हुआ है, और इस C से भी हम देख रहे हैं कि 3 H जुड़ा हुआ है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन की संख्या 2 हो गई, और हाइड्रोजन की संख्य जो है वो 6 हो गई तो ये जो बना है वो कार्बन के दो परमाणों से बना है और साथ ही इसकी सेवजक्ता को पूर्ण करने के लिए इसके चारों तरफ हम देख रहे हैं कि एकल बंध है और एकल बंध से यह हाइड्रोजन से भी जुड़ा है और एकल बंध से यह कार्बन से भ हटा कर उस H की जगह पर हम एक मेथिल ग्रुप जोड़ देते हैं तो मेथेन ही एथेन में परिवर्तित हो जाता है यह जो मेथिल समू है यदि इसे हम लगातार मेथेन जैसे सरल्तम जो यौगिक है उसमें लगाते रहें एक-एक H को हटा कर तो यहीं से हाइड्रोकार्बन की एक लंबी श्रिंखला का निर्मार प्रारंब हो जाता है तो यहाँ पर हमने देखा कि एक हम सरल्तम हाइड्रोकार्बन मेथेन से किस प्रकार एथेन प्राप्त कर सकते हैं तो यहाँ पर यह हमने देखा कि कार्बन एक लंबी श्रिंखला में जो परिवर्तित हो रहा है वह मेथेन के H को हटा कर मेथिल के जोड़ देने पर मेथेन से ही एथेन के बनने पर हुआ इसी प्रकार यदि हम श्रिंखला को और बढ़ाएं तो हमें किस प्रकार के योगीक प्राप्त होंगे इस पर हम बात करते हैं चलिए देखें कि यदि हम एथेन में ही एक CS3 और लगा दें तो एथेन जो है उसमें हम देख रहे हैं कि एक कारवन और जुड़ जाता है तो यहाँ पर यदि हम इसके अणुस्तर को देखेंगे तो कारवन की संख्या हो गई तीन तो C3 होगा और H की संख्या जो है यहाँ पर आठ हो गई तो C3H8 जो की प्रोपेन को दर्शाता है यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन की संख्या 3 है और हाइड्रोजन की संख्या 8 है और सभी आपस में एकल बंद से जुड़े हुए हैं तो यहाँ पर हम हाइड्रो कार्बन के एक ऐसे परिवार की बात करते हैं जहाँ पर केवल एकल बन से ही सभी कार्बन पर माड़ू और एकल बन से ही कार्बन से जुड़े हुए जो हाइड्रोजन है वह जुड़े हैं और ये कार्बन की सेवजकता को पूर्ण कर रहे हैं कार् कार्बन की स्योजक्ता पूर्ण हो गई, चाहे हम मेथेन ले, एथेन ले या प्रोपेन ले, ये तीनों ही जो योगिक हम ने देखा, ये मेथिल समूं को लगातार यदि हम जोडते जाते हैं, एक एक एच को हटाते हुए, तो एक कार्बन की लंबी श्रिंखला प्राप्त होत कर सकते हैं, कि कार्बन एक ऐसा तत्व है, जो अपने ही परमाड़ों के साथ, और अन्य तत्वों के परमाड़ों के साथ, अपने ही कार्बन परमाड़ों के साथ, प्रबल आबंद बनाता है, तो ये जो कार्बन है, इसके इस तरह के बंद बनाने की शमता की कारण ही, इसम श्रिंखलन का गुड़ पाया जाता है श्रिंखलन के इस गुड़ के कारण ही हम ये पाते हैं कि प्रित्वी पर जो कार्बन से बने हुए योगिकों की संख्या बहुत अधिक होती है अन्य किसी भी तत्वों से बिलकर बने हुए योगिकों की तुलना में तो कार्बन में यह हगोण होता है कि वह आपस में भी जुड़े आपस में अपने परमाणों से भी जुड़ता है साथ ही वह दूसरे तत्वों के साथ जुड़कर भी कई प्रकार की योगी को का निर्मार कर सकता है यहां पर हम यदि बंद की बात करते हैं तो कार्बन कार्बन के बीच एकल है तो हाइड्रोकार्बन का जो संघनित निरूपण है उसे हम देखेंगे कि वास्ताव में हाइड्रोकार्बन को जब हम दर्शाएंगे तो एक संघनित निरूपण किस प्रकार से किया जा सकता है यहने हम किसी भी हाइड्रोकार्बन के सूत्र को कॉम्पैक्ट रूप में कैसे लिख सकते हैं, संगनित रूपने हम कैसे निरूपित कर सकते हैं, व्यक्त कर सकते हैं, इसे हम सीखेंगे. अब तक हमने हाइड्रोकार्बन को दर्शाने के लिए इस प्रकार की सनरशना सुत्र को देखा, कि carbon hydrogen के मद्धिस एकल बंध है hydrogen और carbon आपस में एकल बंध से जुड़े हैं या carbon carbon भी आपस में एकल बंध से जुड़ा हुआ है यदि हम CH3 CS3 को लिखते हैं तो CH3 CH 3 तरफ है और इसी C से जुड़ा हुआ एक और C है यहां भी हम देख रहे हैं कि 3 hydrogen से जुड़ा है यहां पर यदि CS3 को बढ़ाते जाएं तो देखते हैं कि एक bond के साथ यदि बढ़ाते जाएंगे तो एक लंबी hydrocarbon की श्रिंकला बनती है तो इसे हम संगहनित रूप में कैसे लिख सकते हैं तो यदि हमें लगातार carbon की श्रिंकला बढ़ाते जाने हैं तो यहां पर बंध को य का सुत्र होता है यदि हम इसे संगहनित रूप में दर्शाएंगे तो ऐसे भी लिख सकते हैं CS3, CH3 यदि यहां पर हम देखते हैं कि CS3 की ही एक लंबी श्रिंकला जुड़ रही है और मान लीजिए कि हमें 6 carbon वाला एक श्रिंकला बनाना है तो CS3, CH2, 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 CH3 यहा CS3, CH2 है और दोनों तरफ CS3, CS3 है यह जो दोनों एंड पर CS3 जुड़ा हुआ है इसका क्या आर्थ है दोनों एंड पर जो CS3 है वो CS3, C के साथ H के साथ हम देख रहे हैं कि C और H के बीच एकल बंद का निर्माड हुआ है और carbon की सविज़क्ता जो है वो 4 होती है तो यह जो अंतिम शिरा या प्रारंब का जो शिरा है यहाँ पर CS3 और अंतिम शिरे में भी CS3 लेकिन बीच में हम देख रहे हैं CS2, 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 CS2 यहने 4 CS2 है तो कुल यहाँ पर carbon परमाड़ों की संख्या हो गई 6 यदि हम इसे पूरे बंद के साथ दर्शाते है तो यह काफी जगा ल सकते हैं जैसे CS3, CH2, whole 4 और CS3 तो यहाँ जो हमने बीच में CH2, whole 4 लिखा यहने 4 को पादांग के रूप में लिखा वास्तों में यह दर्शाता है कि बीच में जो CS2 है उसकी कुल संख्या 4 है और दोनों एंड पर CS3, CS3 है तो यदि हम इसे काउंट करेंगे तो बीच में 4, 5 और ये हो गया 6, तो टोटल कार्बन परमाणगों की संख्या यहाँ 6 हो गई, यह हिगजेन को दर्शाता है, normal हिगजेन है ये क्योंकि कार्बन हाइड्रोजन के बीच एकलबंद, कार्बन कार्बन के बीच भी एकलबंद होता है तो यह एक संत्रिप्ट हाइड्रो कार्बन है तो ऐसे ही कार्बन की श्रिंखला को यदि लगातार बढ़ाते जाएं तो लगातार बढ़ाते बढ़ाते यदि बहुत सारे कार्बन आपस में जुड़ जाते हैं तो इस तरह संगहनित सूतर लिक कर भी हम उस श्रिंखला को व् तो हम सबसे पहले दोनों सिरे पर CH3, CH3 कर देंगे और बीच में 6 बार CH2 न लिखकर CH2 whole 6 कर देंगे, कोश्टक लगा के पादांग के रूप में यहाँ पर 6 लिख देंगे, तो CH3, CH2 whole 6 और CH3, तो बीच में 6 CH2 हो गए और दोनों एंड पर एक एक CH3 हो गए, तो 6 और 2, 8 तो कार्बन परमाणों की संख्या यहाँ पर 8 हो गई, जिसे हम ओक्टेन कहते हैं, अब यहाँ पर हम देख रहे हैं, कि यदि हमें कार्बन कार्बन के बीच एकल बंध है, तब तो हम इस तरह से संगनित सूत्र के दबारा उससे व्यक्त कर सकते हैं, लेकिन यदि हम एथीन और एथाइन को व्यक्त करेंगे, अर्थात हम असंत्रिप्त हाइड्रो कार्बन को लिखेंगे, तो वह किस प्रकार से लिखा जाएगा, तो सबसे पहले हम यह जानते हैं, कि वास्तों में यह जो हाइड्रो कार्बन है, वह कितने प्रकार का होता है, यदि हम बंद के रूप मे उसे देखें तो जैसा कि हमने देखा एलकेन तो एलकेन जो है वहाँ पर हमने देखा कि कार्बन कार्बन के बीच एकल बंद है कार्बन हाइड्रोजन के बीच भी एकल बंद है यहाँ पर हम देखते हैं कि हाइड्रोकार्बन को दो अलग-अलग श्रेणियों में बाठ सकते ह एक है संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन और दूसरा होता है असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन तो संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन के अंतरगत आता है इलकेन जिसमें हमने देखा कि कार्बन कार्बन के बीच एकल बंद बना हुआ है दूसरी और हम देख रहे है असंत्रिप्ट हाइड्रो कार्बन जिसमें इलकीन और इलकाइन होता है तो असंत्रिप्ट हाइड्रो कार्बन में जो इलकीन है वहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में दूई बंद होता है दूसरी तरफ असंत्रिप्त हाइड्रो कार्बन का एक और वर्ग है जिसे हम इलकाइन कहते हैं इसमें कार्बन कार्बन के बीच तीन बंद होते हैं तो यहां पर हम देख रहे हैं कि जहां पर द्वी बंद और त्री बंद हो कार्बन कार्बन के बीच में उसे हम असंत्रिप्त हाइड्रो कार्बन की श्रेणी में रखते हैं और जहां कार्बन कार्बन के बीच एकल बंद हो उसे हम संत्रिप्त हाइड्रो कार्बन की श्रेणी वह असंत्रिप्ट हाइड्रोकार्बन क्रमशय है इसे हम एलकीन और एलकाइन परिवार के नाम से जानते हैं तो एलकीन और एलकाइन में एक-एक बहुत ही साधरन सा जो उदहरन है या सबसे पहला जो सदर से है उसे हम देखेंगे तो तो एलकीन जो परिवार है उसकी शुरुवात जो है उसका जो प्रारंभ है सबसे पहला जो योगिक है वह होता है एथीन एथीन भी कहते हैं एथीलीन भी कहते हैं जिसमें CH2 double bond CH2 तो यहां पर C और C के बीच दुईबंध है और एक C से जुड़ा हुआ दो हाइड्रोजन और कार्बन की सहुजगता भी हो गई चार दूसरी ओर हम जो सबसे सरलता मुदाहरण है एथाइन जो की एलकाइन परिवार का है C और C के बीच में तीन बंध हो गए C और H के बीच एकल बंध हो गया तो यहां भी हम देख रहे हैं कि कार्बन की सहुजगता पूर्ण होती है चार होता है तीन और एक चार और इधर भी कार्बन की सहुजगता पूर्ण हो रही है तो तीन और यह हाइडोजन के साथ हो जो की प्रकृति का एक तरह से आधार बनते हैं विभिन प्रकार के जीवों का जीने का अधार भी बनता है यह पूरा जो हाइड्रोकार्बन परिवार है अब हम धिरे-धिरे इस हाइड्रोकारबन परिवार से समबन्दित और भी जानकारी समझेंगे यहां आपने देखा कि जो एथीन और एथाइन है इसे भी संगहनित रूप में कैसे लिखेंगे तो जैसा CH2 double bond CH2 तो यदि इसे पूरे बंद के रूप में लिखा जाएगा तो C के साथ जुड़ा हुआ दो hydrogen bond लगा कर भी लिख सकते हैं और दूसरे C के साथ जुड़ा हुआ भी दोनों hydrogen इसे भी bond लिख सकते हैं लेकिन यदि हम bond नहीं लगाएं CH2 double bond CH2 तो भी यह समझना है कि CH2 double bond CH2 यानि C और H के बीच में निश्चित रूप से एकल बंद बना हुआ है इसी तरह से यदि हम एथाइन के सुत्रों को देखें तो CH triple bond CH यदि हम C और H के बीच में single bond या एकल बंद को ना भी दर्शा हैं तो भी यह समझना है कि C और H के बीच में निश्चित रूप से एकल बंद का निर्माड हुआ है यह कह सकते हैं कि CH triple bond CH यह एथाइन को दर्शाने का एक संघनित रूप है या संघनित सुत्र के रूप में एथाइन को हम ऐसे ही लिखेंगे CH triple bond CH, एथीन को लिखेंगे CH2 double bond CH2, तो यहां हमने सीखा कि कैसे बड़े सुत्र को या बिभिन प्रकार के जो कार्बन हाइड्रोजन के बीच में बंद हैं उसे बहुत लंबे श्रिंखला में ना लिख कर हम कैसे संघनित रूप में लिख सकते हैं, अब हमने जो यह सीखा कि जो संत्रिप् हैं, वास्तों में इसके जो अलग-अलग परिवार हैं, अलकेन, अलकीन, अलकाइन, अब हम धीरे-धीरे एक-एक करके इसे समझेंगे, तो सबसे पहले हम संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन की श्रेणी में जो अलकेन हैं उसके बारे में जानेंगे, तो सबसे जो मुख्य तो कार्बन परिवार में एक लंबी संत्रिप्त हाइड्रो कार्बन की श्रिंखला बनती है। तो सबसे पहले हम एलकेन का जो सूत्र है उसे सीखेंगे। एलकेन के लिए जो सूत्र दिया गया है CnH2n प्लस 2। तो CnH2n प्लस 2 यहाँ पर जो यह N है यह कार्बन परमाणवों की संख्या को दर्शाता है। यहाँ पर हम C बरावर यदि एक करते हैं तो मेत है, दो करने पर एत होगा, तीन प्रोप, कार्बन यदि 4 है तो ब्यूट, कार्बन की संख्या 5 होने पर पेंट, कार्बन की संख्या 6 होने पर हेक्स, कार्बन की संख्या 7 होने पर हेप्ट, कार्बन की संख्या 8 होने पर आक्ट, और कार्बन की संख्या 9 होने पर नोन, कार्बन की संख्या 10 होने पर ड पेंट, हेक्स, हेप्ट, ओक्ट, नोन और डेक इस तरह से लिखा जाता है लेकिन इस परिवार में एलकेन जो नाम दिया गया है तो इसमें एलक, धन, एन ये दो शब्द लगा हुआ है मूल भाग जो है वह एलक है और इसमें सफिक्स या अनुलगन जो है वो एन है तो यदि हम मेथ धन एन करेंगे तो इसका नाम हो जाएगा मिथेन, यदि हम एथ धन एन करेंगे तो एथेन, यदि हम प्रोप धन एन करेंगे तो प्रोपेन, यदि हम ब्यूट धन एन करेंगे तो ब्यूटेन, यदि हम पेंट धन एन करेंगे तो पेंटेन, हेक्स धन एन करेंगे तो हेक्जेन, हेप्ट धन एन करेंगे तो हेप्टेन, ओक्ट धन एन करेंगे तो ओक्टेन, नोन धन एन करेंगे तो नोन एन और डेक धन एन करेंगे तो डेकेन, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से कार्बन की संख्या बढ़ाते जाते हैं, तो नए-नए hydrocarbon हमें प्राप्त होते हैं इनका सूत्र हम कैसे लिख सकते हैं जो हमने सामाने सूत्रे देखा cn h2n plus 2 तो यदि n बराबर एक करते हैं तो c के नीचे एक लिखेंगे h2n plus 2 तो यहां पर 2 into 1 plus 2 तो h के नीचे हो जाएगा 4 तो c h4 हो गया मेथेन दूसरी और यदि हम c c बराबर 2 करते हैं तो c के नीचे 2 n की जगा पर हम 2 लिख दिये h2 into 2 plus 2 तो 2 गुणा 2 4 और धन 2 6 तो यहां पर क्या हो गया c2 h6 तो c2 h6 को हम संघनित रूप में जब इसके सूत्र को लिखते हैं तो c s3 c s3 भी लिखा जा सकता है और यदि बंध के रूप में लिखते हैं तो c h 3 h जुड़ा हुआ c के साथ 3 h जुड़ा हुआ ऐसे भी लिख सकते हैं तो number of carbon atom जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है इलकेन परिवार के विभिन सदस्यों को सूत्र के रूप में या संगनीत सूत्र के रूप में हम लिख सकते हैं और उसका नाम भी बदलता जाता है यदि हम बीच से किसी एक सदस्य का सूत्र जानना चाहते हैं कैसे मान लीजिए हम carbon बराबर 5 यानि carbon परमाड़ों की संख्याइदी 5 होगी तो वह की इस प्रकार का hydrocarbon बनाएगा तो pent 5 carbon परमाड़ों को हम pent कहते हैं और L लगाने पर pentane होता है तो इसका जो सूत्र होगा carbon के नीचे लिखेंगे 5 hydrogen 2 into 5 plus 2 तो C5H12 ये सूत्र होगा इसमें यानि carbon परमाड़ों की संख्या 5 हो गई, carbon आपस में सीधी श्रिंखला से जुड़ी हुई है मैंने single bond से वो जुड़ा हुआ है और hydrogen के साथ भी वो single bond से जुड़ा हुआ है यदि हम pentane को संगानीच सूत्र के रूप में लिखेंगे तो CH3, CH2 whole 3 कर देंगे और end में भी लिख देंगे CS3 तो 2 CS3 दोनों तरफ और बीच में CH2 whole 3 हो गया तो 3 और 2 5 तो कुल कार्बन परमाणों की संख्या यहां पर हो गई 5 तो ऐसे ही हम लगातार यदि श्रिंखला को बढ़ाते जाए जैसे यदि हम octane लिखना चाहते हैं तो CS3 end में भी CS3 और बीच में CH2 whole 6 कर देंगे तो इधर भी CS3 और लास्ट में भी CS3 और बीच में 6 CH2 हो गए तो 6 और 2 8 तो कुल कार्बन परमाणों की संख्या यहां पर 8 हो गई जिसे हम octane भी कहते हैं तो यहां पर हमने विभिन अनुसूत्रों को जाना इन अनुसूत्रों में हमने यह देखा कि इसका जो सामाने सूत्र है इसे हम CN H2N plus 2 के नाम से जानते हैं और इस alkane के परिवार में हम देखते हैं कि कार्बन के जितने भी परमाणों आपस में जुड़े हुए हैं वे सभी एकल बंद से जुड़े हुए हैं और कार्बन और हाइडरोजन आपस में एकल बंद से जुड़े होते हैं तो इस पूरे परिवार को हम कह सकते हैं कि यह एक सजाती श्रेणी है यहने लगातार हम देख रहे हैं कि कार्बन परमाणों की संख्या तो बढ़ती है लेकिन सभी योगीकों में जो बंद का प्रकार है वह एकल ही है और सभी लगातार कार्बन परमाणों की संख्या बढ़ती जारी है उसके साथ साथ हाइडरोजन परमाणों की संख्या भी बढ़ती जारी है लेकिन एक निश्शित क्रम में कार्बन और हाइडोजन की संख्या में विर्धी होती है जैसे यदि हम देखें CH4, C2H6 तो CH4 से C2H6 बनने में एक कार्बन और दो हाइडोजन जुड़ता है यदि की CH2 का अंतर देखने को मिलता है यदि हम C2H6 के बाद C3H8 देखें तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि 1C और 2H बढ़ा यदि तीनों में हम जब देखते हैं तो CH2, CH2 का अंतर देखने को मिलता है तो यहाँ पर हमने देखा कि जब मेथेन, एथेन और प्रोपेन या ब्यूटेन, पेंटेन, हेक्जेन इसकी एक लंबी श्रिंखला यदि हम बनाते हैं पूरे परिवार को देखते हैं तो सभी में हम देख रहे हैं कि CH2 का अंतर देखने को मिलता है तो यह एक सजाती श्रेणी को दर्शाता है तो यहाँ हम सजाती श्रेणी को परिभाशित कर सकते हैं कि योगीकों की वह श्रिंखला जिन में निकटम सदस्य के जो जोडों के बीच ऐसा संबंध होता है कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सभी एक दूसरे से एक निश्चित क्रमबत तरीके से जुड़े हैं यानि सभी के बीच में CH2 का अंतर होता है तो सभी इलकेनों का जो सामाने निकटम सदस्यों के जोडों में ऐसा संबंध हो उस रिंखला को हम साजाती श्रेणी कहते हैं तो इस परिवार में हम देख रहे हैं कि जो क्रमागत या जो निकटम सदस्यों है वहाँ पर CH2 इकाई का अंतर देखने को मिलता है अब यदि हम इस CH2 इकाई के द्रविमान को देखें तो कार्बन का जो परमाडू भार है वह 12 है और हाइडरोजन का जो परमाडू भार है वह 1 है लेकिन चूकि H की संख्या 2 है CH2 में तो H1 इंटू 2 प्लस 12 तो 12 प्लस 2 इक्वल टू 14 योनिफाइड मास यहाँ पर हम देख रहे है कि यदि दो क्रमागत सदस्य के बीच CH2 का अंतर है तो दो क्रमागत सदस्यों के बीच 14 योनिफाइड मास का अंतर भी देखने को मिलता है तो अडू भार का अंतर भी निश्चित क्रम में हमें देखने को मिलेगा यदि हम मेथेन से स्टार्ट करके पेंटेन, हेक्जेन, हेप्टेन तक महुषते हैं तो सभी जगा पर हमें एक निश्चित क्रमबत तरीके से अलुभार में विरिधी भी देखने को मिलता है तो यहाँ पर हम एक क्रमिक परिवर्तन को देखते हैं और इस क्रमिक परिवर्तन के आधार पर ही इसके भौतिक गुणों में भी क्रमबत ता देखने को मिलती है जब हम भौतिक गुणों की बात करते हैं तो एलकेनों के बीच जो क्वतनांख है वह मेथेन का यदि हम डिगरी सेलसियस में देखें तो माइनस 162 मेथेन के लिए हो गया एथेन में माइनस 89 प्रोपेन माइनस 42 ब्यूटेन माइनस 0.5 और पेंटेन में हम देख रहे हैं 36 और हेक्जेन का होता है यहां पर 69 तो यहां पर हम देख रहे हैं कि क्रमबद तरीके से लगातार इलकेन का जो क्वतनांख है वह भी बढ़ता जा रहा है और इलकेन के क्वतनांख के बढ़ने का कारण भी कारबन परमाड़ों की संख्या का लगातार बढ़ते जाना है के कृथनांग से अधिक देखने को मिल रहा है तो यहां पर हम कह सकते हैं कि एलकेन का कवथनांग उसके अणुभार पर निर्भर करता हैं तो यहां पर हम देखते हैं कि जतने भी सजाती सदस्य है उन्की जो भौतिक गुर्ध pensar में Dos उसमें क्रमिक और नियमित परिवर्तन पाया जाता है और इसका कारण यही है कि दो क्रमागत सदस्यों के बीच CH2-1 का अंतर है और अणुभार में 14 यूनिफाइड मास्क का डिफरेंस अंतर देखने को मिलता है